सब्सक्राइब कीजिए passichamp चैनल को, साथ ही प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को लेटेस्ट मेडिकल टॉपिक सबसे पहले देखने के लिए।
बहुत सारे ईमेल्स आते हैं कि unwanted 72 सर खाली है और पीरियड साइकिल नहीं आ रहे हैं या फिर हैवी ब्लीडिंग हो रही है, एब्डोमेन क्रैम्प्स हो रहे हैं, तीन तीन चार चार महीने से periods नहीं आए हैं। तो इस video में डिस्कस करेंगे कि unwanted 72 को खाने के बाद आपके periods कब आते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस देखिए, unwanted 72 emergency contraceptive pill होती है और इसका अंदर का जो एक्टिव इंग्रेडिएंट है वो है लेवोनोर्जेस्ट्रोल और ये 1.5 मिलीग्राम में होता है और काफ़ी हाई डोज होती है अगर एज ए हार्मोन की तरह देखें तो। ठीक है, और ये प्रोजेस्टेरोन की तरह ही काम करता है। और आपको पता होगा कि प्रोजेस्टेरोन जो हार्मोन है वो कितना ज़रूरी होता है periods के लिए और आपके रिप्रोडक्टिव सिस्टम के लिए भी। ठीक है, आपको जो मेंस्ट्रुअल साइकिल आते हैं वो प्रोजेस्टेरोन के कारण ही आते हैं। अगर आप चैनल पर जाएंगे या फिर आप रेगुलरली हमारी वीडियोस को देख रहे हैं ना, तो आपको पता होगा कि जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है उसमें कितनी इंपॉर्टेंस होती है प्रोजेस्टेरोन के लेवल की। तो गाइस देखिए, जो मेन बात है आज की हमारी इस video में कि आपने unwanted 72 tablet ले ली है और आपके periods कब आएंगे। देखिए, आपके जो periods हैं वो इस बात पर डिपेंड करते हैं कि आपने इस टैबलेट को कब लिया है। सपोज करें कि आपका जो पीरियड साइकिल है हर महीने की 20 तारीख को आता है। ठीक है, अगर आपने ये टैबलेट 10 तारीख को ली है तो जो आपकी एक्सपेक्टेड डेट थी वो 20 थी, लेकिन आपको आपके periods जल्दी आएंगे, जिसे विड्रॉल ब्लीडिंग बोलते हैं या फिर फेक मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग या रिबाउंड ब्लीडिंग या हार्मोनल ब्लीडिंग के नाम से भी जानते हैं। लेकिन ये मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग नहीं होती, आपके periods नहीं होते हैं। लोग काफ़ी कंफ्यूज हो जाते हैं कि इतनी जल्दी ब्लीडिंग कैसे हो गई, periods कैसे आ गई। ठीक है, और इतनी ब्लीडिंग भी नहीं होती जितनी आपको नॉर्मली होनी चाहिए आपके पीरियड साइकिल के दौरान में। तो अगर आपने unwanted 72 tablet को लिया है और एक्सपेक्टेड डेट से पहले अगर आपको periods आ गए हैं तो इसका मतलब है कि आपको विड्रॉल ब्लीडिंग हुई है। अब periods कब आएंगे? देखिए, विड्रॉल ब्लीडिंग के एग्जैक्ट 4 वीक्स के बाद आपको periods आ जाते हैं। लेकिन अगर आपने periods आने के बाद ये टैबलेट ली है तब भी हो सकता है कि आपको विड्रॉल ब्लीडिंग आ जाए और उसके 4 वीक्स के बाद आपको आपके periods आएं। समझ रहे हैं? या फिर ऐसा हो सकता है कि आपको विड्रॉल ब्लीडिंग भी ना देखने को मिले और आपके जो periods है वो पोस्टपोन हो जाएं एक्सपेक्टेड डेट के। मतलब कि अगर आपको आपके पीरियड साइकिल रेगुलर चल रहा है, एक महीने बाद आपको आ रहा है, ठीक है, तो हो सकता है कि वो पोस्टपोन भी हो जाए और डेढ़ महीने बाद आए, क्योंकि ये एक हार्मोनल ड्रग है, ठीक है। और प्रोजेस्टेरोन की इतनी ज़्यादा हैवी डोज होती है कि आपके अंदर के जो नेचुरल हार्मोन्स हैं वो डिस्टर्ब हो जाते हैं और बॉडी को दोबारा वो लेवल मेंटेन करने के लिए ना बहुत टाइम लगता है। ऐसा नहीं है कि एक ही दिन में जो बॉडी है उसको झेल लेगी इतनी स्ट्रॉन्ग डोज को। तो बॉडी को दोबारा से अपना लेवल बनाने के लिए जो डिस्टर्ब हुआ है इस टैबलेट को लेने पर, उसको टाइम लगता है। कितना टाइम लगता है? हो सकता है कि डेढ़ महीना, हो सकता है दो महीने भी लग जाएं, ठीक है। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि आपको वेट करना है। देखिए, अगर आपका जो विड्रॉल ब्लीडिंग आपको दिख जाती है, अब आपको ब्लीडिंग होएगी तो आपको पता ही लग जाएगा कि एक्सपेक्टेड डेट से पहले आई है तो विड्रॉल ब्लीडिंग ही है। तो चार वीक्स तक तो आपने वेट करना है। अगर नहीं आती तो आपने यूपीटी करना है, यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट करना है unwanted 72 टैबलेट को लेने पर। हो सकता है कि कंसीव ना होगी हो, लेकिन अगर कंसीव नहीं हुई है प्रेगनेंसी तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको वेट करने की ज़रूरत है। कोई भी आपको प्राइमोलूट एन टैबलेट लेने की ज़रूरत नहीं है या फिर आपको कोई भी टैबलेट लेने की ज़रूरत नहीं है पीरियड साइकिल को लाने के लिए, आपको सिर्फ वेट करना है, ठीक है। अगर आपको विड्रॉल ब्लीडिंग नहीं हुई है और तीन वीक्स तक आपने वेट कर लिया है, तीन वीक्स तक करना है वेट, अगर नहीं हुई आपको पीरियड साइकिल नहीं आया आपका तो आपको यूपीटी करना है, ठीक है। अगर प्रेगनेंसी नेगेटिव है तो आपको वेट करना है, ठीक है। दोनों केस में वेट करना है। कितना वेट करना है? कम से कम डेढ़ से दो मंथ तक, ठीक है। क्योंकि इतनी हैवी डोज ली है गाइस तो बॉडी को भी तो चाहिए ना कि दोबारा से उसको एडजस्ट करना है हार्मोन्स के लेवल को, तो इसमें टाइम लगता है, ठीक है। और यही टाइम पीरियड होता है, इसीलिए आपने सुना भी होगा कि इस टैबलेट को बारी बारी नहीं लेना चाहिए। अगर आप unwanted 72 टैबलेट को एक बार लोगे ना तो आपका जो पीरियड साइकिल है वो तीन बार तक डिस्टर्ब होता है। अगले जो पीरियड साइकिल आने हैं वो तीन साइकिल इसके डिस्टर्ब होते हैं और जो फोर्थ साइकिल आपका आएगा वो नॉर्मल आता है। इसीलिए बोला जाता है कि इस टैबलेट का मिसयूज़ नहीं करना चाहिए। जो आज के टाइम में ट्रेंड चला हुआ है ना इस टैबलेट का, और लोग अनजाने में इस टैबलेट को खा लेते हैं, एक आधी बारी की कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, क्योंकि इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव पिल है और कई बारी हो जाता है कि जो मेथड है उसको यूज़ नहीं करते हैं। तो अनवांटेड प्रेगनेंसी के रिस्क को कम करने के लिए, और वो नौबत भी नहीं आए कि आपने कंसीव कर लिया फिर आपको अबॉर्शन कराना पड़े, तो इससे अच्छा तो यही है ना कि आप इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव पिल को ही खा लें, वो नौबत ही ना आए आपको अबॉर्शन कराने वाली। अब अगर इस वीडियो का निचोड़ बताऊं तो देखिए, अगर आपने unwanted 72 को खा लिया है तो आपको कम से कम वेट करना है तीन वीक्स का, ठीक है। अगर आपको विड्रॉल ब्लीडिंग नहीं हुई, अगर हुई है तो चार वीक्स का करना है। और कितने टाइम तक करें, डेढ़ से दो महीने तक करना है और आपको periods आ जाएंगे, बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। और ऐसा भी देखा गया है कि जो फीमेल्स ज़्यादा स्ट्रेस में रहती हैं या फिर एंजाइटी हो जाती है कि periods नहीं आए हैं, कंसीव तो नहीं कर, कर लिया है, तो उनको ओवल्यूशन नहीं होता है। अब ओवल्यूशन नहीं होगा, जैसा कि आपको पता होगा कि अगर आप पिछली वीडियोस को देख रहे हैं चैनल पर तो आपको पता होगा कि ओवल्यूशन के बाद जो प्रोजेस्टेरोन का लेवल है वो इंक्रीज़ होता है। अब जब प्रोजेस्टेरोन में इंक्रीज़ होगा तो यूट्रस की जो इनर मोस्ट लेयर है उस वो अपनी मोटाई को बढ़ाएगी, मतलब थिकनेस को बढ़ाएगी, ठीक है। और अगर कंसीव नहीं होता, जो एग है वो फर्टिलाइज नहीं होता, तो जो लेयर बनी थी ना वो श्रेड हो जाती है और जो ये लेयर श्रेड हुई है, जो ब्रेकडाउन हुआ है, वही ब्लीडिंग के रूप में शरीर से बाहर निकलती है, जिसे periods बोलते हैं या फिर मेंस्ट्रुअल साइकिल बोलते हैं या मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग बोलते हैं, ठीक है। तो मेरा कहने का मतलब है कि ये इस बात पे डिपेंड करता है कि आपको ओवल्यूशन कब होगा, आपकी जो यूट्रस है उसकी अंदर की लेयर कितने टाइम बाद दोबारा बनेगी, ठीक है। बनेगी तभी तो श्रेड होगी और जब श्रेड होगी तभी तो periods आएंगे, ठीक है। तो बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि आप इसकी आदत बना लें। इस टैबलेट को अगर बारी-बारी लोगे तो जैसा मैंने आपको बताया था कि बॉडी को बहुत टाइम लगता है एडजस्टमेंट करने में, हार्मोन्स की जो लेवल है उसको एडजस्ट करने में बहुत टाइम लगता है, तो आपको वेट करना है, ठीक है। और बारी-बारी ये भी नहीं है कि आप नॉर्थ ईस्ट्रॉन टैबलेट को, को लें तो गाइज ऐसा भी नहीं है, आपको वेट कीजिए। अगर नहीं होता तो आप गायनी के पास जाइए, आपको खुद के शरीर के साथ कलाकारी नहीं करनी है और इस टैबलेट को दवाई की तरह खाना है, ना कि सब्जी की तरह या फिर टॉफ़ी की तरह खानी है, ठीक है। और अगर आपको कोई भी बात समझ नहीं आ रही तो आपको आपके डॉक्टर से ज़रूर मिलना चाहिए। शरीर को शरीर की तरह ही हैंडल करना चाहिए, खिलौने की तरह बिल्कुल भी हैंडल नहीं करना चाहिए। ओके, आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल और बेनिफिट रखती होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। तो गाइज़ मुझे आपका कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं मिलता हूं आपसे अगली video में एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे फिट।